पुलिस थाना ने गिरिफतार कीता है पुलिस थाना ने खुलासा कीता है कि इना नू जम्मू किश्मीर दे मानव करानार सबंदत कारकुन सशील पंड़त नू कतल करन दे बदले 10-10 लक रपे मिलने सान इन पासों पुलिस नू चार पस्तवला अते दो वदेशी जिनना वेच दो वदेशी पस्तवला हन अते दो देशी हन ब्राम्द हुईयां जदो के चार कार्तुस्वी मिले हन इना दोना तो ब्राम्द कीता गया मुबाइल उस वेच शुशील पंड़त दी फोटो भी पुलिस नू मिली है पुलिस अंसार ए सब कोज इना नू प्रिंस और फटूटी कोटकपुरा वासी ने देता सी जिड़ा के फ्रीद कोट दी माडरन जेल वेच बंद सी आते कल ही कोट को दिली दी पुलिस उस नू प्रटक्शन वरंटा उपर उस वेड़े लेके गए जोदों गुरलाल पलवान ना सबंदत केस वेच गिरिफतार कीते तिना नू जवाना नू फ्रीद कोट पुलिस दे हवाले कीता उस उपरा तो दिली पुलिस ने माडरन जेल वेच उप प्रटक्शन वरंटा ते प्रिंस और फटूटी नू भी दिली ले जाया गया ते ओथे जाके पुशिकेश दरान और एक खुलासा होया है दिली दी पुलिस ने इस मामले वेच होर बढ़ना खुलासा करदा दाए दस्या कि एक केस किसे वदेशी इशारेत होया हो सकता है एसलेए एस सारा केस दिली पुलिस दे स्पैशल सेल नू सौंप दता गया है की के हाथ दिल्ली पुलिस दे अधकारियाने आओ सुन दे हैं इन दोनों को 10-10 लाख रुपया प्रॉमिस किया था इस शर्थ पे के वो एक सुशील पंडित नाम के आदमी को मारेंगे यानि उसकी हत्या करेंगे सुशील पंडित एक यूमन राइट एक्टिविस्ट हैं और हाइव कम्यूनिकेशन इंडिया प्राइवेट लिमिटेड के सी यो भी हैं दोरान तफ्तीश इनके पास से चार पिस्टल बरामद हुई हैं दो जिनमें से फॉरन मेक की हैं और दो देशी कट्टा है यानि की कंट्री मेट पिस्टल है इनके पास से चार काट्रिजर मिले हैं और एक मुबाइल फोन मिला है जिसमें सुशील पंडित की फोटो है ये सब समान इनको प्रिंस इलियास टूटी ने दिया था प्रिंस इलियास टूटी यह पता चला है कि लखन का बचपन का मित्र है और अभी फरीद कोट के जेल में murder trial भुगत रहा है जिसकी पुष्टी दोरान investigation कर दी जाएगी South West District में ये दोनों rented accommodation देखने के लिए घूम रहे थे तब secret information पर local police आरकेपुरम पुलिस टेशन के स्टाफ ने इन दोनों को पकड़ लिया और पकड़ने के बाद में इनोंने पूरी अपनी criminal conspiracy बयान करी जिसके आधार पर FIR नंबर 6221 अंडर सेक्शन 2549 आमसेक सेक्शन 120B IPC Punishment for Criminal Conspiracy और सेक्शन 115 IPC Abatement of Offense Punishable with Death और Imprisonment of Life का मुकदमा दर्ज किया गया है थाना आरकेपुरम में मुकदमे की संजीदगी को देखते हुए और यह देखते हुए केस में पूरे केस को स्पेशल सेल दिल्ली पुलिस को ट्रांसफर किया जा रहा है कि यह जो प्रिंस है इसके किसने गाता है कर दिल्ली नो कमेंट्स